प्यारे बच्चों, चलिए आइए हम लोग चलते हैं क्लास ट्वेल्थ के मैथ सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 5.7 के पिछला दिन हम लोग पढ़ रहे थे क्वेश्चन नंबर वन से लेके टेन तक के क्वेश्चन को हम लोग क्लियर किए थे। चलिए आइए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। If y बराबर five cos x minus three sine x, तो हमको प्रूफ करना है डी स्क्वायर वाई बटा d x square plus y बराबर में जीरो। प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन है, y का वैल्यू दिया हुआ है और हमें प्रूफ करना है इतना का वैल्यू जीरो लाना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग पहले नोट डाउन करते हैं कि क्या क्वेश्चन दिया हुआ था और फिर लिखते हैं five cos x minus three sine x. प्यारे बच्चों, चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, तो क्लास ट्वेल्थ के NCERT मैथ्स में हम लोग पढ़ते हैं एक्सरसाइज 5.7 के क्वेश्चन नंबर 11 से। फाइव कॉस एक्स वाई बराबर five cos x minus three sine x हमें दिया हुआ है y का वैल्यू, ठीक है। ये एक्सरसाइज 5.7 का क्वेश्चन है क्लास ट्वेल्थ का। प्यारे बच्चों, ये y का वैल्यू हमें दिया हुआ है और हमें बोल रहा है क्वेश्चन में कि आप प्रूफ करो, क्या करो, प्रूफ करो कितना, तो डी स्क्वायर वाई बटा d x square plus y बराबर में जीरो। प्यारे बच्चों, जो चीज़ प्रूफ करना होता है ज़रा उसको आप अच्छे से देखिए। तो एल एच एस में क्या है, डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मतलब प्यारे बच्चों क्या है, इसको मतलब दो बार डिफ्रेंसिएशन करना है और y को ऐड करने से जीरो आना चाहिए। चलिए तो आगे आते हैं, देखते हैं क्या होगा। तो सबसे पहले चूँकि दो बार डिफ्रेंसिएशन करना है तो दो बार तभी डिफ्रेंशिएशन कर पाएंगे जब आप इसको एक बार डिफ्रेंशिएशन कर पाएंगे। ये क्वेश्चन नंबर इलेवन है। चूँकि y का वैल्यू इतना है तो आप सबसे पहले dy by D x निकालिए। तो dy by D x का मतलब क्या, d के अंदर y, y का value five cos x minus three sine x बट्टा में डी एक्स। प्यारे बच्चों, हम लोग जानते हैं कि जब प्लस और माइनस में रहता है डिफ्रेंशिएशन उसको अलग अलग करते हैं, तो इसको अलग अलग कर दिए फाइव कॉस एक्स बट्टा में d x minus d three sine x बट्टा में डी एक्स। हम लोग फिर से जानते हैं, क्या जानते हैं कि जब पाँच कांस्टेंट रहता है तो पाँच बाहर निकल जाता है, तो जैसे ही पाँच बाहर निकलेगा तो क्या बचेगा प्यारे बच्चों, कॉस एक्स बट्टा डी एक्स माइनस, यहाँ से तीन बाहर निकलेगा तो तीन बाहर निकल गया, क्या बच जाएगा, तो डी साइन एक्स बटा डी एक्स। फिर अगर आगे आप लिखते हैं तो पाँच का तो पाँच होगा और कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, तो minus sine x, cos x का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स, और ये तो माइनस थ्री होगा, और साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा प्यारे बच्चों, कॉस एक्स। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, तो minus plus minus minus five sine x minus three cos x. तो इसको हम बोल सकते हैं कि ये कितनी बार डिफ्रेंसिएशन करके आया, तो एक बार डिफ्रेंसिएशन करने से ये मिला। जबकि आप क्वेश्चन देख पा रहे होंगे तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि डबल डिफ्रेंसिएशन करना है, तो डबल डिफ्रेंसिएशन करना है प्यारे बच्चों। तो आइए हम लोग आगे देखते हैं, क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं कि कैसे हम लोग का सॉल्यूशन होगा। जस्ट वेट, थोड़ा सा हम आपको दिखा रहे हैं क्वेश्चन। हाँ, तो ये क्वेश्चन में बोल क्या रहा था कि एक बार तो डिफ्रेंशिएशन करके आ गया है ये, अब फिर से आपको क्या करना है, अगेन डिफ्रेंशिएशन करना है। अगेन डिफ्रेंशिएशन कैसे करेंगे, तो यहाँ फिर लिखेंगे अगेन, यहाँ पे आप लिखेंगे फिर से अगेन, अगेन, अगेन में आप लिखेंगे फिर से तो करते हैं तो d square y by d x square. तो ये इसका वैल्यू कब लिखते हैं, तो जो हमें आया हुआ मान रहता है, तो क्या आया है, पहला बार डिफ्रेंशिएशन करके आया minus five sine x minus three cos x. तो आप इसी को लिख सकते हैं डी डी एक बार डिफ्रेंशिएशन करके आया क्या, माइनस फाइव साइन एक्स, फिर माइनस, फिर थ्री साइन एक्स का फिर से डिफ्रेंशिएशन। तो चलिए फिर से अगेन डिफ्रेंशिएशन करते हैं। तो इसको करने के लिए भी हम लोग क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ये माइनस में है तो अलग अलग तोड़ेंगे, तो क्या बनेगा, d minus five sine x बटा d x minus d three sine x बटा डी एक्स। यहाँ से माइनस पाँच कांस्टेंट है, तो जब माइनस पाँच कांस्टेंट है तो माइनस पाँच बाहर निकल जाएगा, तो माइनस पाँच जब बाहर निकलेगा तो फिर क्या बचेगा, डी साइन एक्स बटा डी एक्स माइनस, यहाँ से तीन बाहर निकलेगा तो यहाँ क्या बचेगा, साइन एक्स बटा डी एक्स। अब आप फिर से देखिए तो यहाँ पे बन रहा क्या रहा है, माइनस पाँच, और साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या, तो कॉस एक्स, और ये माइनस तो थ्री पहले से ही है, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स। तो प्यारे बच्चों आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं। तो हम लोगों का d y by d x का वैल्यू कितना आया, तो इसलिए हम यहाँ से लिख सकते हैं कि डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का जो वैल्यू आया वो कितना आया, तो माइनस Five cos x minus three cos x नहीं, सॉरी सॉरी साइन एक्स का एक मिनट हम लोग गलती किए हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे कितना आया है हम लोग को एक बार डिफ्रेंसिएशन करके माइनस थ्री कॉस एक्स ना, प्यारे बच्चों यहाँ पे हम लोग गलती लिख दिए, यहाँ पे थ्री कॉस एक्स होना चाहिए, कॉस एक्स, तो यहाँ कॉस एक्स होगा तो कॉस एक्स यहाँ भी होगा, यानी कि यहाँ पे कर दिए कॉस एक्स, तो यहाँ पे अंदर में बचेगा कॉस एक्स और कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा माइनस साइन एक्स, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस थ्री साइन एक्स। तो प्यारे बच्चों आप देख पा रहे होंगे डबल डिफ्रेंसिएशन करके, यानी कि दोबारा बार डिफ्रेंसिएशन करके क्या आया, तो minus five cos x plus three sine x. चलिए अब क्या करना है, नाउ अब आप एल एच एस से चलिए, प्रूफ करना है ना, तो एल एच एस में क्या बोल रहा था क्वेश्चन, क्वेश्चन दिखाते हैं। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है एल एच एस में डी स्क्वायर वाई बटा D x square plus Y. तो आप फिर से वही काम कीजिए, हम आप एल एच एस से चलिएगा तो एल एच एस में क्या बोल रहा है, डी स्क्वायर वाई बटा D x square plus Y. अब डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान कितना आया, इतना आया माइनस फाइव कॉस एक्स, यानी कि minus five cos x plus three sine x, ये क्वेश्चन आया हुआ है। अच्छा फिर उसके बाद क्या बोल रहा है, वाई करो, तो वाई का मान कितना रखना है प्यारे बच्चों, तो आप वाई का वैल्यू देख पा रहे होंगे कि वाई का वैल्यू हमें तो सवाल में दिया हुआ है, यानी कि जो वाई का वैल्यू यहाँ पे रखना है, क्योंकि यहाँ पे तो डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान रख दिए, अब यहाँ पे रखना है वाई का वैल्यू, तो वाई कहाँ से, तो चूंकि हम लोग का क्वेश्चन में दिया था वाई का वैल्यू कितना, तो five cos x minus three sine x, तो आप यहाँ पे रख दीजिए कितना, तो five cos x minus three sine x. तो ये क्वेश्चन में रख दिए एल एच एस में। तो अब हम लोग को देख पा रहे होंगे कि फाइव कॉस एक्स एक बार माइनस में है और एक बार वैल्यू प्लस में है, यानी कि ये वाला वैल्यू ये वाला वैल्यू कैंसिल आउट हो गया और ये वाला वैल्यू ये वाला वैल्यू कैंसिल आउट हो गया। तो इस तरीके से हम लोग को बन रहा है जीरो, जो कि आर एच एस इस तरह से प्रूव्ड हो गया। तो प्यारे बच्चों ऐसे ही सवाल में हमें प्रूफ करना होता है, पहले आपको सवाल देखना होता है कि कैसे करते हैं। चलिए आइए आगे आते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारह क्वेश्चन 5.7 एक्सरसाइज में बोल रहा है y का वैल्यू सबसे पहले तो हमें cos inverse x दिया हुआ है, ठीक है, ये सवाल में हमें दिया हुआ है। फिर अब प्रूफ क्या करना है प्यारे बच्चों, जरा ध्यान से देखिएगा। प्रूफ ये करना है हमें इस बार, बहुत अजीब सवाल बोल रहे हैं। प्रूफ ये करना है कि आप डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का मान निकालिए, ठीक है। अब ऐसा मान यहाँ निकालिए, हमेशा वाई अलोन होना चाहिए। अलोन का मतलब होता है अकेला, अलोन मतलब अकेला, यानी कि जो हमें यहाँ पे डी डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू आना चाहिए वो किसमें आना चाहिए, तो सिर्फ और सिर्फ आंसर हमें y में चाहिए। ठीक है, अब हमें सिर्फ और सिर्फ आंसर y में चाहिए तो आप इसके लिए करना क्या पड़ेगा आपको, जो सवाल दिया हुआ है, क्या सवाल दिया है, y बराबर cos inverse x। तो प्यारे बच्चों इसको जो है आपको दो बार डिफ्रेंशिएशन करना है। कितनी बार, दो बार। क्यों? क्योंकि सवाल में हमें डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान निकालने बोल रहा है। अब किसमें निकालना है, तो y alone में। Y alone का मतलब सिर्फ और सिर्फ जब आंसर करेंगे इसका वैल्यू निकालेंगे, हमेशा y में आंसर आना चाहिए। तो आप यहाँ लिखिएगा चूंकि y का वैल्यू क्या है, तो cos inverse x। तो जब y बराबर cos inverse है तो हमें d d square y यानी कि दो बार डिफ्रेंशिएशन करना है, इसलिए सबसे पहले आप कीजिए क्या, एक बार डिफ्रेंशिएशन कीजिए। तो dy by D x बराबर d cos inverse x बटा डी एक्स। तो अब आप यहाँ से लिखिएगा तो cos inverse x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है प्यारे बच्चों, तो ये होता है माइनस वन बटा root under one minus x square. देख पा रहे होंगे ये डिफ्रेंशिएशन हो चुका क्योंकि ये फार्मूला ही होता है। अब आपको काम क्या करना पड़ेगा, अगेन अगेन डिफ्रेंशिएशन कराना पड़ेगा। तो अगेन में लिखेंगे डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर, और ये दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन उसी को ना करते हैं जो एक बार डिफ्रेंशिएशन करके हमको आ चुका होता है। तो एक बार करने से क्या आया है जरा देखिए, माइनस वन बटा root under one minus x square, ये हम लोगों को एक बार डिफ्रेंशिएशन करके आया हुआ है। तो अब ऊपर वाला को मानेंगे हम लोग u, क्योंकि u बटा v पे टूटेगा, और नीचे वाला पूरा को मान लिए v। ठीक है, तो अब u के जगह पे माइनस वन है और इसको डिफ्रेंशिएशन करना है। तो प्यारे बच्चों आपको पता है कि u बटा v का फार्मूला क्या होता है, तो v का स्क्वायर करते हैं तो v का वैल्यू क्या है, तो root under one minus x square. तो आप यहाँ पे लिखिएगा root under one minus x square का होल स्क्वायर, भी स्क्वायर हो गया। फिर क्या फार्मूला बोलता है कि v को बाहर निकालो, तो v को जैसे ही बाहर निकालेंगे तो root under one minus x square भी बाहर निकल गया, इंटू you का डिफ्रेंशिएशन, u का डिफ्रेंशिएशन का मतलब माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन। फिर सवाल बोलता है कि माइनस करो, अब माइनस कर दिए यहाँ पे। फिर बोलता है u को बाहर करो, तो u को हम बाहर कर दिए। फिर किसका डिफ्रेंशिएशन, v का डिफ्रेंशिएशन, तो यहाँ d root under one minus x square को प्यारे बच्चों किसके रिस्पेक्ट में, तो जो रूट के अंदर होता है उसी के ना रिस्पेक्ट में, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में। और ये नीचे वाला कहाँ चला गया, ऊपर, तो d वन माइनस एक्स स्क्वायर को अब हम लोग डी एक्स के रिस्पेक्ट में कर सकते हैं। तो अब इसके बाद ज़रा देखेंगे कि क्या क्या होता है। सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे कि नीचे वाला root under one minus x square है तो रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, रूट और स्क्वायर दोनों कैंसिल होगा तो नीचे क्या बचेगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो आप यहाँ से देखिए इसको लिखेंगे रूट अंडर, तो यहाँ हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ वन माइनस एक्स स्क्वायर। कब? जब यहाँ पे स्क्वायर रूट कैंसिल होगा तब। और ज़रा इसको देखिए, माइनस वन कांस्टेंट है और जब माइनस वन कांस्टेंट है तो इसका डिफ्रेंसिएशन पूरा हो जाएगा जीरो प्यारे बच्चों। और जब इसका वैल्यू जीरो हो गया तो जीरो को इसको से अगर गुना करेंगे तो पूरा का पूरा मामला जीरो हो जाएगा। यानी कि हम बोल सकते हैं कि इसके जगह पे कितना रखना है, जीरो। तो इसके जगह पे अगर जीरो रखेंगे तो कुल मिलाकर कितना आएगा, तो यहाँ पे आप रख दीजिए जीरो, ठीक है। अब चूंकि आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो कितना वैल्यू बच रहा होगा, जरा ये देखिए। तो ये माइनस माइनस कितना हो रहा होगा, प्लस, तो ये माइनस माइनस हो गया यहाँ पे प्लस, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे बन रहा है रूट एक्स का डिफ्रेंसिएशन। क्यों? क्योंकि रूट एक्स का डिफ्रेंसिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में कितना होता है, one by two root x होता है। तो यहाँ पे रूट एक्स के जगह पे one minus root x square है, तो यहाँ पे बनेगा plus minus minus plus one by two root x, तो टू रूट एक्स हो गया यहाँ पे। अच्छा, one by two root x हो गया, फिर इन टू। अब जब इसको अगर तोड़ेंगे दो पार्ट में, देखिए वन का डिफ्रेंसिएशन, तो यहाँ वन का डिफ्रेंसिएशन तो जीरो हो जाएगा और माइनस का माइनस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन कितना होगा, तो टू बाहर आएगा तो एक्स के पावर वन बचेगा, यानी कि वन का डिफ्रेंसिएशन हो गया जीरो और माइनस एक्स स्क्वायर का बनेगा टू एक्स। तो प्यारे बच्चों हमको ऊपर में अब कैसा डिफ्रेंसिएशन मिल गया, जीरो और प्लस नीचे टू है और ऊपर माइनस टू एक्स है, तो ऊपर क्या बनेगा माइनस टू एक्स बट्टा two root under one minus x square और पूरा का बट्टा one minus x square. Zero को तो ऐड करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जीरो जोड़े या जीरो घटाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। टू से टू कटेगा तो कितना बच रहा है ऊपर में, ऊपर में बन गया माइनस एक्स, माइनस एक्स बच गया और फिर रूट कितना, root under one minus x square और पूरा के बट्टा में कितना है, वन माइनस एक्स स्क्वायर है।
हम लोग जानते हैं ना है ऊपर वाला बट्टा अगर नीचे आएगा तो ये क्या बनेगा, माइनस एक्स बट्टा root under one minus x square into one minus x square. प्यारे बच्चों अब हम लोग का तो ये वैल्यू आ गया कितना का, डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का, यानी कि डबल डिफ्रेंशिएशन तो आ, आ चुका है। लेकिन अब सवाल ये था प्यारे बच्चों कि जो डबल डिफ्रेंशिएशन आना चाहिए वो किस में आना चाहिए, वाई एलोन में आना चाहिए। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा था, वाई एलोन आना चाहिए, जो डिफ्रेंशिएशन करके आना चाहिए वो वाई एलोन में आना चाहिए। और हम लोगों का जो आया है अभी वो इस तरीके का आया है, ठीक है। तो ये हम लोगों का जो आंसर बोल रहा था वाई में आने के लिए, वो आंसर हम लोग सक्सेसफुल नहीं आया है, हम लोग का तो आंसर एक्स में आ गया। तो यहाँ पे आप एक बात लिखिए, चूंकि सवाल अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सवाल में दिया है, क्या दिया है जरा सवाल फिर से देख लीजिए, y बराबर कोस इनवर्स एक्स, ये सवाल में दिया है। तो सवाल में यहाँ दिया है y बराबर कॉस इनवर्स एक्स, चूंकि ये सवाल में दिया है इसलिए प्यारे बच्चों हम लोग इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री में सीखे हुए हैं कि कॉस इनवर्स एक्स वाला जब बाहर निकलेगा और y अंदर जाएगा तो इनवर्स हट जाता है, यानी कि x बराबर कॉस वाई होगा। जब x बाहर निकलेगा और y अंदर जाएगा तो इनवर्स क्या होगा, हट जाएगा। तो क्या इससे x बराबर कॉस वाई लिख सकते हैं? तो बिल्कुल लिख सकते हैं। अब क्या कीजिए, जो d y square by d x square आया है वहाँ पे जहाँ जहाँ x है वहाँ पे आप रख दीजिए कोस वाई। तो यहाँ पे आप चलिएगा अगेन डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर बराबर माइनस एक्स की जगह पे आप रख दीजिए कोस वाई बटा root under one minus x square है तो वन माइनस हो जाएगा कोस स्क्वायर वाई और फिर into one minus cos square y. चलिए अब आप इसको देखिए, तो ये हम लोगों का आ चुका है डी वाई स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर। अब इसी से हम लोग आगे चलते हैं, तो इसी से आगे चलेंगे तो कैसे कैसे निकलेगा वो देखिए। तो ये माइनस कोस वाई को माइनस कोस वाई छोड़ दीजिए बटा, अब हम यहाँ पे फार्मूला सीखे हैं कि one minus cos square theta बराबर होता है साइन स्क्वायर थीटा, ये फार्मूला होता है। तो इसके जगह पे रूट के अंदर में one minus cos square y है तो यहाँ पे लिख दीजिए साइन स्क्वायर वाई और इंटू यहाँ वन माइनस कोस स्क्वायर के जगह पे भी साइन स्क्वायर वाई। तो यहाँ कुल मिलाकर क्या हुआ, माइनस कोस वाई बट्टा ये साइन स्क्वायर है तो स्क्वायर से रूट खत्म हो जाता है, तो यहाँ हो जाएगा sine y into sine square y. तो प्यारे बच्चों यहाँ पे बन जाएगा माइनस, देख पा रहे होंगे माइनस कोस बाई साइन क्या होता है, cot y, cos by sine cot y, और वन बाई साइन होता है, वन बाई साइन थीटा होता है कोसेक थीटा। क्या होता है, कोसेक थीटा होता है, यानी कि वन बाई जो साइन स्क्वायर का वैल्यू होता है वो कोसेक स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, one by sine square cosec, यहाँ कोस बाई साइन कोट हो गया। अब वन बाई साइन स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे इंटू लिख देंगे कॉसेक स्क्वायर वाई। तो कुल मिलाकर जो हम लोगों का आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तो cot y into cosec square y, यानी कि जो यहाँ दिख रहा है अच्छा से नहीं दिख रहा है, हाँ, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ कोस बाई साइन तो कोट हो गया और वन बाई साइन स्क्वायर क्या हो जाता है, तो इसको लिख देंगे कॉसेक स्क्वायर वाई। तो इस तरीके से हम लोग आंसर तक पहुँच जाएंगे। तो सवाल जैसा बोलेगा प्यारे बच्चों वैसा ही हम लोग करेंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन की ओर देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तो चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है इसको ज़रा देखिए ध्यान से। बोल रहा है क्वेश्चन कि y बराबर थ्री कॉस लॉग एक्स है, y बराबर कितना है three cos log x plus four sine log x, और इसमें हम लोगों को शो करना है, शो करना है मतलब कि प्रूफ करना है वो कितना, तो x square y two plus x y one plus y बराबर जीरो। प्यारे बच्चों जरा ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा। अब आपको ये पता नहीं लग रहा होगा कि सर इसमें डिफ्रेंसिएशन का तो कोई सवाल ही नहीं बोल रहा है जो प्रूफ करना है। तो प्यारे बच्चों बोल रहा है क्योंकि हम आपको थ्योरी में बता चुके हैं कि इस वाई टू का मतलब होता है डबल डिफ्रेंसिएशन। इसको ऐसे लिख सकते हैं x square into d square y बट्टा d x square plus x into इस वाई वन का मतलब होता है सिंगल डिफ्रेंसिएशन, यानी कि सिर्फ डी वाई बट्टा डी एक्स प्लस कितना y बराबर जीरो। यानी इसका मतलब ये हुआ, यानी जहाँ भी अगर वाई टू और वाई वन रहेगा वहाँ यही आपको समझना है। हम आपको denotation of order of differentiation बताए थे कि अगर फर्स्ट ऑर्डर रहेगा तो कैसे दिखाते हैं, सेकेंड ऑर्डर रहेगा तो कैसे दिखाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब समझ गए हैं कि आप सवाल क्या बोल रहा है, एक्स स्क्वायर वाई टू का मतलब क्या हुआ, यहाँ तक समझ में आ गया सवाल। यानी हमको इतना बराबर एल एच एस बराबर आर एच एस प्रूफ करना है।
सबसे पहले आप जो दिया हुआ सवाल है इससे आप एक बार डिफ्रेंशिएशन निकालिए और जो एक बार डिफ्रेंशिएशन करके निकलेगा उसको हमें दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन करना होगा, क्योंकि उसका यूज है सवाल में प्रूफ करने में। एल एच एस बराबर जीरो दिखाने में हमें प्रूफ है। तो आप लिखिएगा, चूंकि y का वैल्यू क्या दिया है, three cos log x plus four sine log x, ठीक है। अब इसी को हम लोगों को एक बार डिफ्रेंशिएशन करना होगा, तो यहाँ से लिखेंगे डी वाई बट्टा डी एक्स। तो यहाँ डी वाई बट्टा डी एक्स कैसे लिखेंगे, तो थ्री प्यारे बच्चों बाहर निकलेगा तो यहाँ बचेगा डी कॉस लॉग एक्स को किसके रिस्पेक्ट में प्यारे बच्चों, तो कॉस के बाहर क्या है लॉग एक्स, तो यहाँ लिखेंगे लॉग एक्स और फिर इंटू चैन रूल, तो नीचे वाला ऊपर जाएगा डी लॉग एक्स बटा में डी एक्स, फिर क्या है प्लस, तो प्लस लिखेंगे, फिर फोर कांस्टेंट है तो फोर को बाहर करेंगे, फिर किसका, तो डी साइन के अंदर लॉग एक्स को किसके रिस्पेक्ट में, डी एक्स के रिस्पेक्ट में, फिर इंटू इधर जगह नहीं है तो sorry d log x, d log x, तो नीचे वाला लॉग एक्स ऊपर जाएगा तो डी लॉग एक्स बट्टा डी एक्स। तो कुल मिलाकर इसका पहला बार जो डिफ्रेंशिएशन बनेगा प्यारे बच्चों, तीन तो ऑलरेडी बाहर है, अब कॉस का क्या होता है, तो ये होता है माइनस साइन लॉग एक्स, ठीक है, और इंटू लॉग एक्स का होता है वन बाई एक्स। फिर यहाँ पे लिखेंगे प्लस ये। चलिए तो अब इसका कैसे करेंगे, तो यहाँ पे चार कांस्टेंट है तो चार लिख लिया, और जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं साइन लॉग एक्स है, यहाँ पे साइन लॉग एक्स है तो साइन का होता है डिफ्रेंशिएशन क्या, कॉस, और अंदर में लॉग एक्स है तो लॉग एक्स रहेगा, और फिर इस लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स। तो प्यारे बच्चों जो पहला बार डिफ्रेंशिएशन करके आया वो क्या आया पहला बार, तो इसको एक साथ लिख लीजिए, माइनस थ्री साइन के अंदर लॉग एक्स बट्टा में एक्स और प्लस इसको पूरा को करेंगे तो क्या होगा, फोर कॉस के अंदर लॉग एक्स और फिर बट्टा में एक्स। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं, इसलिए dy by D x का जो वैल्यू आया प्यारे बच्चों क्या आया, तो x और x LCM ले लेंगे और यहाँ पे ऊपर क्या बच रहा होगा, तो यहाँ बच रहा होगा minus three sine log x plus four cos के अंदर लॉग एक्स। तो प्यारे बच्चों अभी तक के हमें ये पहला बार डिफ्रेंशिएशन आ चुका है, देख पा रहे होंगे ये पहली बार डिफ्रेंशिएशन है। चलिए अब हम इसको दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन करते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे अगेन अगेन क्या लिखेंगे तो डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर, यानी कि जो पहला बार हम लोगों को यहाँ पे मिला हुआ है, देख पा रहे होंगे, यही ना पहला बार डिफ्रेंशिएशन आया है, ये पहला बार डिफ्रेंशिएशन करके हमें आ चुका है। अब इसी को दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो चलिए जो पहला बार करके आया है इसको हम लोग लिखते हैं, तो क्या आया है माइनस थ्री डी के अंदर लिखेंगे माइनस थ्री साइन के अंदर लॉग एक्स, साइन के अंदर log x plus four cos के अंदर लॉग एक्स और बट्टा एक्स को डिफ्रेंशिएशन करना है dx के रिस्पेक्ट में। प्यारे बच्चों ये हम लोगों को सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव यानी कि दोबारा बार इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो हम लोग जानते हैं इसको दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन करने का क्या रूल है। तो जी हाँ बिल्कुल, हम लोग जानते हैं ना कि इसको दो बार differentiate sorry u by v पे तोड़ेंगे ऊपर, क्योंकि बट्टा है सबका, तो ऊपर वाला बोल देंगे कि ऊपर वाला क्या है प्यारे बच्चों, इतना इतना को मान लेंगे u और नीचे वाला को बोल देंगे v। तो अगर ऐसा u बटा v पर हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो जरा बड़ा बड़ा सा होगा, तो हम लोग करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा खींच लिया। अब चूंकि लिखते हैं v का स्क्वायर तो यहाँ लिख देंगे x का स्क्वायर। फिर सवाल क्या बोलता है कि v को बाहर करो, तो हम x को कहाँ कर लिए बाहर, इनटू अब u का डिफ्रेंशिएशन, तो d u में क्या है, तो u है minus three sine log x plus four cos के अंदर लॉग एक्स, यही u है और पूरा के उसके बट्टा में क्या dx। फिर क्या बोलता है फार्मूला, माइनस करो, क्योंकि u बटा v में माइनस होता है। अब की बार u को बाहर करो, तो u को बाहर करो का मतलब क्या कि minus three sine log x plus four cos log x, इतना को हम ऊपर वाला u को बाहर कर लिए, फिर इंटू भी का डिफरेंशिएशन, तो डी एक्स बटा डी एक्स। जरा अच्छा से लिख लीजिएगा, मेरे पास जगह नहीं है। चलिए तो अब हम लोग इसको अच्छा से करते हैं, तो क्या बनेगा, सबसे पहले बट्टा में तो एक्स स्क्वायर रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अब इस x से तो माने मतलब है नहीं, तो इस x को इंटू कर दीजिए और इंटू, देखिए प्यारे बच्चों समझिएगा, माइनस थ्री क्या है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का हम कांस्टेंट लिख दिए। अब यहाँ पे जरा ये, ये बात जो है ना हम दिमाग में करवाते हैं आपको। साइन लॉग एक्स है तो साइन लॉग एक्स को लॉग एक्स के रिस्पेक्ट में कीजिएगा, तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या बनेगा, तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन बन जाएगा, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन बन जाएगा यहाँ पे कॉस, और उसके अंदर में लॉग एक्स है, और प्यारे बच्चों फिर log x है तो log x को ऊपर ले जाइएगा तो नीचे dx के रिस्पेक्ट में तो log x का क्या बनेगा, वन बाई एक्स। तो इस तरीके से हम इसका डिफ्रेंसिएशन मन में ही यहाँ पे कर लिए। फिर है प्लस तो यहाँ पे कर रखिएगा प्लस, फिर फोर है तो यहाँ रखिएगा फोर। यहाँ पे देखिए कॉस के अंदर log x है तो कॉस का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है प्यारे बच्चों, माइनस साइन के अंदर आप रख दीजिएगा log x। तो इस तरीके से कॉस का ना हुआ माइनस साइन log x, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे log x है तो यहाँ पे भी तो वन बाई एक्स होगा। तो इस तरीके से टोटल डिफ्रेंशिएशन हो चुका है। किसका हुआ ये, तो इसका डिफ्रेंशिएशन हुआ क्योंकि x बाहर है और u का डिफ्रेंशिएशन इतना होगा, ठीक है। अब जरा इसको लिख लेते हैं, तो इसको कैसे, ये, ये तो dx by D x है, इसका वैल्यू तो वन, इसको लेकर कोई चिंता फिक्र नहीं होना चाहिए। अच्छा अब इसको जरा देख लेते हैं, तो माइनस माइनस क्या होता है प्यारे बच्चों, प्लस, और ये थ्री साइन लॉग एक्स है, जरा अच्छा से देख लीजिए, माइनस माइनस प्लस हो गया, और ये three sine log x, three sine के अंदर लॉग एक्स, ठीक है। और फिर ये बाहर माइनस है, फिर अंदर प्लस है, तो माइनस प्लस माइनस कितना, तो फोर कॉस लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा फोर कॉस के अंदर लॉग एक्स, ठीक है। चलिए अब इसी को हम ज़रा अच्छा से लिख लेते हैं। तो क्या बनेगा प्यारे बच्चों, सबसे पहले ये बाहर x है तो ये अंदर वाले दोनों से मल्टीप्लाई होगा, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक के डिफ्रेंशिएशन हुआ इसका। तो ये x तो बाहर है तो x इसके साथ भी गुना होगा और x इसके साथ भी गुना होगा। तो x जब इसके साथ गुना होगा तो ये वाला x x कटेगा, तो क्या बचेगा यहाँ पे, माइनस थ्री कॉस के अंदर लॉग x, और ये x जब इसके साथ कटेगा तो x और x cut जाएगा, तो यहाँ पे बन जाएगा माइनस, क्योंकि यहाँ पे फोर साइन एक्स लॉग एक्स, तो यहाँ पे माइनस है ना, तो यहाँ पे बन जाएगा माइनस फोर साइन के अंदर लॉग एक्स। फिर यहाँ पे क्या बनेगा आगे, तो प्लस थ्री साइन के अंदर log x minus four cos के अंदर लॉग एक्स, और बट्टा में प्यारे बच्चों देख पा रहे होंगे पूरा बट्टा का एक्स स्क्वायर, ये तो रहेगा ही रहेगा। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ये हम लोगों को डिफ्रेंशिएशन आ गया, डबल डिफ्रेंशिएशन, यानी इसी को हम बोल सकते हैं कि ये जो वैल्यू हो गया वो किसका वैल्यू, तो डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर। तो प्यारे बच्चों अगर अच्छा से ध्यान से देख पा रहे होंगे तो ये हम लोगों को डबल डिफ्रेंशिएशन का वैल्यू है, ये डबल डिफ्रेंशिएशन है। अब चलिए हम ऐसा करते हैं कि जो हमको अभी अभी आया है, क्या क्या आया है, तो ज़रा इस पेज पे को ध्यान दीजिएगा। अब हम ये लिख सकते हैं कि now नाउ अब यहाँ पे हम ये लिखना चाह रहे हैं कि अभी तक के dy by D x का वैल्यू हमें क्या आया है, तो आपको dy by D x दिखाते हैं, यही आया है minus three sine log x. तो यहाँ पे लिखते हैं माइनस थ्री साइन के अंदर लॉग एक्स, फिर क्या आया है, तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे four cos log x plus four cos log x और बट्टा में क्या एक्स। ये प्यारे बच्चों हम लोगों को dy by D x का वैल्यू आ चुका है। एंड फिर लिखेंगे एंड, अच्छा डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या आया, तो आपको दिखाते हैं डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू। तो देख पा रहे होंगे ये हम लोग को डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू है, ये वैल्यू है। तो इसको हम लोग यहाँ एक तरफ लिखते हैं, क्या आया है, तो माइनस थ्री कॉस के अंदर log x minus four sine के अंदर log x plus three sine के अंदर क्या, तो log x minus four cos के अंदर लॉग एक्स बटा कितना, एक्स स्क्वायर। तो प्यारे बच्चों अब हम लोग को यहाँ पे दोनों चीज़ें लिख लिया है, एक बार डिफ्रेंशिएशन करके आया है ओ और दूसर का बार डिफ्रेंशिएशन करके आया है ओ, दोनों चीज़ें यहाँ पे लिख दिया गया है। अब आपको क्या करना है, जो प्रूफ करना है वहाँ से अब आपको एल एच एस से चलना होगा। तो अब आप लिखना होगा एल एच एस। तो एल एच एस में क्या था जरा लिख देते हैं, x square into D square y बटा D x square plus x into D y by D x plus y, यही था एल एच एस में। तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर रखना है, तो एक्स स्क्वायर रख दिए, फिर इंटू, इंटू में रखेंगे जो ये आया है, तो जो ये आया है प्यारे बच्चों तो वो क्या आया है जरा इसको अच्छा से लिखेंगे, तो यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री कॉस के अंदर लॉग एक्स माइनस, अच्छा एक काम और कर सकते हैं प्यारे बच्चों, इसको कॉस लॉग एक्स और यहाँ देखिए कॉस लॉग एक्स है ना, तो cos log x cos log x एक जाति का है, तो क्यों ना इसको जोड़ के माइनस सात लॉग एक्स कर दिया जाए, ठीक है। ये हम लोग को ध्यान में नहीं था, पहले ही कर लेना चाहिए था। तो ये कॉस लॉग एक्स और कॉस लॉग एक्स देख रहे हैं, तो माइनस सात लॉग कॉस लॉग एक्स हो गया, और साइन लॉग एक्स और ये साइन लॉग एक्स माइनस चार में है, ये तीन में है, तो कुल मिलाकर यहाँ कितना आ जाएगा माइनस साइन के अंदर लॉग एक्स, ठीक है। तो ये हम लोग को आ गया, और बट्टा में क्या एक्स स्क्वायर रहेगा, तो चूंकि ये इतना ही आएगा हमें प्यारे बच्चों देखिए ये डबल डिफ्रेंसिएशन का मान हम इतना ही रख दिए, क्यों? क्योंकि ये cos x, cos log x, cos log x को एक साथ जोड़ घटाव कर दिए और sine log x, sine log x को एक साथ कर दिए, और ये एक्स स्क्वायर तो बाहर में था, फिर प्लस, तो यहाँ पे आप रखिए प्लस, ठीक है, सुधार कर लीजिएगा। एक्स को बाहर करना है तो आपकी बार आप एक्स बाहर करिए, फिर इंटू, इसके बाद अंदर में क्या रखना है तो dy by D x, तो dy by D x का मान ये आया है ऊपर वाला कितना, तो यह आया है माइनस थ्री साइन के अंदर लॉग एक्स, ठीक है, plus four cos log x और बट्टा में कितना एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगल डिवाइड बाई डी का वैल्यू रख दिए और प्लस y का मान रखना है। तो प्यारे बच्चों सवाल देखिए, सवाल में y का वैल्यू दिया हुआ है three cos log x four sine log x, तो यहाँ पे आप y का वैल्यू रख दीजिए थ्री कॉस के अंदर log x plus four sine के अंदर लॉग एक्स। तो हम y का वैल्यू रख दिए, तो एल एच एस में आप देख पा रहे होंगे कि ये वाला एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर कट जाएगा, फिर प्लस है एक्स इंटू में है और नीचे एक्स है तो कट जाएगा, तो टोटल मिलाकर क्या बच जाएगा प्यारे बच्चों जरा देखिए, ये माइनस में सेवन कॉस लॉग एक्स है तो माइनस सेवन कॉस के अंदर लॉग एक्स, फिर बन जाएगा यहाँ माइनस साइन के अंदर लॉग एक्स, यहाँ माइनस साइन लॉग के साइन के अंदर लॉग एक्स, फिर यहाँ पे क्या बन जाएगा तो माइनस थ्री साइन के अंदर लॉग एक्स, फिर यहाँ बन जाएगा प्लस फोर कॉस के अंदर लॉग एक्स, ठीक है, और ये वाला वैल्यू है तो इसको लिख लीजिए थ्री कॉस के अंदर log x plus four sine के अंदर लॉग एक्स, यानी कि सबका वैल्यू आप देख पा रहे हो लिख दिए हैं यहाँ से यहाँ तक। और खुद आप देखिए कि कॉस लॉग एक्स के आगे माइनस है और कहीं कॉस लॉग एक्स है तो यहाँ है, देख पा रहे होंगे, तो कॉस लॉग एक्स यहाँ है, कॉस लॉग एक्स यहाँ है, कॉस लॉग एक्स यहाँ है, तो ये सभी कट जाएंगे। क्यों? क्योंकि प्लस में ये है और ये है, तो चार और तीन सात मिल गया और ये माइनस सात है तो ऑलरेडी कट गया। अब जरा आते हैं साइन लॉग एक्स, तो साइन लॉग एक्स यहाँ है, साइन लॉग एक्स यहाँ है, तो ये माइनस तीन माइनस वन मिल के माइनस चार और ये क्या है प्लस चार, तो ये सभी कट आउट हो जाएंगे प्यारे बच्चों, जीरो आ जाएगा प्रूफ्ड। तो इस तरीके से क्वेश्चन तो थोड़ा सा लंबा जाएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि यहाँ पे जो है ना हमें सिर्फ मान ही नहीं निकालना है कि सिर्फ dy by D x का मान निकाल दिया, डबल डिफ्रेंसिएशन कर दिया, ऐसा है नहीं। आपको उसका डिफ्रेंसिएशन करने के बाद भी आपको प्रूफ करना है। तो प्यारे बच्चों आप समझ ही गए होंगे कि आइडिया में से मिल गया होगा कि क्या करना है। तो आपको क्या करना है, आगे का जो क्वेश्चन है हम तेरह तक बताए, ग्यारह नंबर, बारह नंबर, तेरह नंबर 5.7 का। तो प्यारे बच्चों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ चौदह से आगे ट्राई कीजिए। अगर नहीं बनेगा तो हम तो सॉल्व करेंगे ही, लेकिन अगर आप बना लेते हैं तो एक बनाने का खुशी अपने आप में जाहिर होना चाहिए कि हाँ हम भी इस क्वेश्चन को कर पा रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन हार्ड नहीं है, क्वेश्चन बस आपको डिफ्रेंसिएशन करना है और यहाँ पे आपको प्रूफ करना है कि इतना इतना के जगह पे रखिए तो जीरो आना चाहिए, चाहे कुछ और बोलेगा तो वो वो चीज़ आना चाहिए। तो इस तरीके से तेरह तक के आज क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस किए। आज की क्लास को यहीं तक ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज़ में। धन्यवाद।